नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने voter id card के अंदर mobile number को कैसे link कर सकते हैं। दोस्तों mobile number link करने के बहुत सारे फायदे हैं अपने voter id card के अंदर, जिससे आप अपना voter id card को हाथों हाथ mobile number के द्वारा ओटीपी डालकर डाउनलोड कर सकते हैं और बिल्कुल जैसे aadhar card download होता है थ्री डी प्रिंट के रूप में, वैसे वो भी डाउनलोड हो जाता है। तो कैसे mobile number को आप link कर पाएंगे, जो बहुत ही कम दिनों में हो जाएगा और काफ़ी अभी समय भी पड़ा है इलेक्शन के अंदर, तो आप उसे mobile number link करवा सकते हैं voter id card के अंदर। यदि आपको भी जानना है कैसे होता है तो वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। दोस्तों मैं प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical। तो चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपके पास voterhelpline जो ऐप का एक ऐप आता है, ये ऐप आपके पास होना चाहिए। इस ऐप को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आना है, ओपन करने के बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वोटर रजिस्ट्रेशन, ठीक है। तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा करेक्शन ऑफ एंट्रीज, जिसमें आपको फॉर्म एट, इसको आपको फिलअप करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, फिर थोड़ा नीचे जाएंगे, फिर नीचे एक ऑप्शन आएगा let's start, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। फिर पूछ रहा है कि आपके पास voter id card का नंबर है तो इसे सिलेक्ट कीजिए, नहीं है तो आप इसे सिलेक्ट कीजिए। हमारे पास है, हमें mobile number link करवाना है तो हम यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर लेते हैं, इसी ऑप्शन पे रहने देते हैं, नेक्स्ट पे करते हैं। यहाँ पर voter id card का नंबर और कौन से स्टेट का है उसे आप दर्ज करके फेच डिटेल पे क्लिक करके और फिर प्रोसेस करके आगे बढ़ते हैं, ठीक। जैसे आगे बढ़ेंगे आपके voter id card से जो भी संबंधित जानकारी होगी सब कुछ आ जाएगी। आपका विधानसभा क्या है, आपका लोकसभा कौन, सब कुछ दिखा देगा, आपका नाम, उम्र, सब कुछ। उसके बाद आपका वोट कहाँ पड़ता है वो भी आपको दिखा दिया जाएगा, पोलिंग बूथ जिसको बोलते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करते हो फिर आपका नाम आएगा, सब कुछ आएगा। फिर आपको थोड़ा नीचे जाना है एंड यहाँ पर आपको एक mobile number जो है, कोई mobile number दर्ज कीजिए एक बार। अभी link नहीं हो रहा, केवल mobile number दर्ज करना है। mobile number दर्ज करने के बाद में आपको यहाँ पर नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर मेन चीज़ है, अब यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन नजर आएगा correction of entries in existing electoral roll. तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन को क्लिक करना है एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको देखिए किस चीज़ के अंदर आपको चेंजिंग या फिर अपडेट करवाना है उसे आपको सिलेक्ट करना होगा। जैसे हमें अपने mobile number को चेंज करना है, mobile number link करना है, तो यहाँ पर हमें इसको सिलेक्ट करना होगा एंड जैसे इसके ऊपर हम सिलेक्ट करेंगे फिर आपको नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद पूछ रहा है कि जो नया mobile number आप link करना चाहते हो या फिर जो भी mobile number आप उसमें डालना चाहते हो उसको यहाँ पे डाल दो, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वेरीफाई पे क्लिक करना होगा। जैसे वेरीफाई पे क्लिक करोगे ओटीपी आएगी, उस ओटीपी को यहाँ पे हमें दर्ज करना होगा। तो वेट कीजिए, ओटीपी आ रही, ओटीपी आ गई है एंड ओटीपी यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे उस ओटीपी को यहाँ पे कर लेना है दर्ज। ओटीपी दर्ज करके आपको यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करना है। जैसे वेरीफाई पे क्लिक करोगे mobile number वेरीफाई हो गया। फिर आपको नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे सब कुछ कर देना है एंड यहाँ पे प्लेस पे क्लिक करना है। जैसे आप प्लेस पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे जहाँ से आप फॉर्म को भर रहे हो उस अपने सिटी का नाम लिख दो एंड फिर यहाँ पे एक बार आपको डन पे यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे डन पे क्लिक करोगे ऊपर देखो प्रीव्यू दिखा रहा है, तो प्रीव्यू में ये दिखाता है कि आपको क्या चेंज आप अपडेट करवा रहे हो, तो आपको यहाँ दिखा देगा कि आपको mobile number अपडेट करवाना है।
लिखा हुआ है पर्टिकुलर इस बेलो, ये सब चेंज होगा, जिसमें mobile number को सिलेक्ट किया आपने। एंड कंफर्म पे क्लिक करोगे तो आपको ये जो क-, मतलब फॉर्म है सबमिट हो जाएगा ऑनलाइन ही, और आपको एक नंबर मिल जाएगा। उस नंबर को आपको ध्यानपूर्वक रखना होगा ताकि आप जब भी यहाँ पर आप आते हैं, जैसे कि मैं देखिए यहाँ पर हम बैक चलते हैं तो आपको यहाँ पर आप आएंगे, यहाँ पर आप आएंगे, यहाँ पे वोटर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे। उसके बाद आपको जो भी स्टेटस नंबर, मतलब जो मोबाइल जो नंबर मिला होगा ना फॉर्म सबमिट करने के बाद वो एप्लीकेशन नंबर, उसको यहाँ पे दर्ज करना है। उस एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पे दर्ज करोगे, फिर स्टेट अपना सेलेक्ट करोगे, ट्रैक स्टेटस पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपका स्टेटस शो करने शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों यही तरीका है जिसके माध्यम से आप अपने mobile number को voter id card के अंदर link कर सकते हैं। दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी और वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।